तो हम इसे चेक करने के लिए ये हमारा देखिए यहाँ पे भी हमने नाइन वोल्ट लिख दिया और फोर वोल्ट लिख दिया, तो फोर वोल्ट पे हम इसे लगाएंगे। और दोस्तों ये जो है हमारा जो जैसे कि आपको पता ही है कि हमारा प्लस माइनस कौन सा है, ये हमारा माइनस है और ये हमारा प्लस है, लेकिन इसमें आपको दोनों साइड लगाना है, ठीक है, चेक करने के लिए। ये देखिए तो हमारा ये जल रहा है, ठीक है, यहाँ पे चेक करने से एसएमडी जल रहा है, ग्लो हो रहा है। और जो जो ख़राब है इसमें आपको पता चल रहा है कि कौन कौन हमारा एसएमडी जो है वो ख़राब है, ठीक है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम मोहम्मद जाकिर हुसैन और आप देख रहे हैं Jkr Technical. तो दोस्तों आज की वीडियो हम बताने वाले हैं कि एसएमडी जो है हमारा एसएमडी उसे कैसे चेक करना है, ये ये इस यही बना करके हम आपको दिखाएंगे। जैसे कि देखिए एसएमडी में होता है एक दो प्रकार का जो है एसएमडी होता है, जिसमें दो लेयर होता है, एक लेयर होता है और थ्री लेयर होता है, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग उसे अगर मल्टीमीटर से, जैसे कि ये हमारा मल्टीमीटर है, अगर आप इस मल्टीमीटर से अगर आप एसएमडी को चेक करना चाहते हैं तो आपका ये एसएमडी चेक नहीं होगा, ठीक है। सिर्फ एक लेयर वाला, एक लेयर वाला जो होता है उसको बोलते हैं चार वोल्ट बोलते हैं, ठीक है, फोर वोल्ट बोलते हैं ऐसे। लेकिन आप उसको तीन वोल्ट पे ही जला सकते हैं, उसे चार वोल्ट पे जलाएंगे तो आपका एसएमडी तुरंत ख़राब हो जाएगा, ठीक है। तो अब हम क्या बता, क्या करेंगे कि एसएमडी जैसे कि हमारा जो ये जो है, ठीक है, इस पीसीबी एसएमडी प्लेट है, तो क्या करना है कि हमें चेक करना है कि कौन सा एसएमडी ख़राब है। जैसे कि हमने एक और वीडियो बनाया था जिसपे ये मल्टीमीटर है हमारा, इस मल्टीमीटर पे जैसे कि हमारा मल्टीमीटर ख़राब है तो इसी पे हमने बनाया था कि एसएमडी ख़राब, अगर एसएमडी को कैसे चेक करना है। पास अगर मल्टीमीटर ख़राब है तो आप इस तरह से वायर जोड़ करके आप फिर इसे एसएमडी को चेक कर सकते हैं, या चार वोल्ट वाला एसएमडी को भी चेक कर सकते हैं, या आप है ना से बारह वोल्ट वाला एसएमडी को भी चेक कर सकते हैं। लेकिन बहुत लोग को इसमें समझ में नहीं आया, तो इसलिए हम सिंपल आज बताने वाले हैं कि उसे कैसे बनाना है, ठीक है। तो इसे रखते हैं साइड। और दोस्तों देखिए एक छोटा सा इसमें आपको ट्रिक जो है वो करना है, क्या है, आपको चिमटी लेना है। तो चिमटी में आप जब भी लीजिए चिमटी तो आप लो क्वालिटी का चिमटी लीजिए, ठीक है। लो क्वालिटी के लेंगे तो सही रहेगा, जिससे आपको है ना इसे ईजी होगा और ऊपर से है ना पैसा भी खर्च कम लगेगा, ठीक है, सस्ता में बन जाएगा। तो हमने यहाँ पे चिमटी देख लीजिए, दोनों को निकाल लिया है और उसके बाद दोनों को देखिए कितना हमने मोड़ा है, देखिए इसका साइज आप देख सकते हैं, ठीक है। और एक जो है एक स्विच जो लिया है, जो है ये स्लाइडर स्विच है, स्लाइडर स्विच है, इसको हम लोग स्लाइडर स्विच बोलते हैं, आप लोग क्या बोलते हैं ये पता नहीं है हमको। और जिस इसमें जो एक रजिस्टर लगेगा, जो रजिस्टर का नंबर रहेगा दो सौ दस ओम का, ठीक है, दो सौ दस ओम का एक रजिस्टर लगेगा इसमें, ताकि है ना हम इसे चार वोल्ट पर भी इसे हम यूज कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं, चार वोल्ट को भी एसएमडी को चेक कर सकते हैं और नाइन वोल्ट का भी एसएमडी, बारह वोल्ट का भी एसएमडी को हम चेक कर सकते हैं, ठीक है। और बैटरी पर, बैटरी जो यहाँ पे लेना है, कोई भी बैटरी ले सकते हैं, ये भी बैटरी ले सकते हैं और कोई भी बैटरी ले सकते हैं, लेकिन नाइन वोल्ट का होना चाहिए। आप मोबाइल के बैटरी को भी सीरीज करके नाइन नाइन वोल्ट बना सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आप रजिस्टर का यूज करके है ना आप इसे चार वोल्ट बना सकते हैं, ठीक, चार वोल्ट में भी एसएमडी को चेक कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं और इसके बारे में आप, आपको अच्छी तरह से जानकारी देते हैं, ठीक है।
तो दोस्तों अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ मेरे चैनल सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि मैं जो वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे। तो दोस्तों इस सबसे पहले हम हमें क्या करना है कि हमें जो है ये इसे लगाना है, ठीक है, ये चिमटी को लगाना है। तो हम क्या करेंगे, इसे ग्लू गन से हम इसे चिपका लेंगे, ठीक है। दोस्तों दोनों का चिमटी का जो है वो दोनों बराबर में होना चाहिए, ठीक है। ये जो है जब भी आप लगाए तो ये बराबर होना चाहिए, ठीक है। आगे पीछे रहेगा तो आपको एसएमडी को चेक करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगा। और यहाँ पे आप ग्लू गन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और आप है ना से फेविकॉल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए दोस्तों आपको ये जो है ये दोनों का जो है आगे का, जैसे कि आप ये देख सकते हैं, ये वाला देख सकते हैं, ये दोनों सेम होना चाहिए, ठीक है। आगे पीछे रहेगा तो फिर एसएमडी को चेक करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगा, ठीक है। जैसे कि जब हम इसे दबाएंगे तो ये बराबर दबना चाहिए, एक बराबर में, ठीक है, ताकि एसएमडी को चेक करने में बन सके। अब इसे हम अच्छी तरह से चिपका देते हैं, या आप इसे टेप से भी इसे सील कर सकते हैं और जमा सकते हैं। कोई आप लेकर के या सिलिकॉन या कुछ भी लेकर के आप इसे चिपका सकते हैं, ठीक है। बस इतना कर देने के बाद आपको क्या करना है, ये हमारा जो है इतना कंप्लीट हो गया है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अब हमें स्विच जोड़ना है। तो स्विच के थोड़ा सा सिंपल सा तरीका हम बता देते हैं आपको क्या करना है स्विच को। दोस्तों क्या करना है कि आपको ये देखिए, हम पहले समझ लेते हैं इसे थोड़ा सा। ये हमारा बीच का हो गया, मतलब न्यूट्रल है, ठीक है, और ये हमारा दोनों का, ठीक है। तो हमें क्या करना है, एक इसमें से और इसमें रजिस्टर जोड़ देंगे, इसमें से इसमें हम रजिस्टर जोड़ेंगे। तो रजिस्टर कैसे जोड़ेंगे ये भी हम आपको बता देते हैं। दोस्तों बहुत से लोग कहते हैं कि है ना से हमारा जो है सोल्डरिंग आयरन सही से चिपकता नहीं है, ये सब वायर वूर चिपकता नहीं है। तो दोस्तों हम एक और बात बताना चाहते हैं इसमें कि दोस्तों कभी भी सोल्डरिंग आयरन में पेस्ट मत लगाइए, ठीक है। सोल्डरिंग आयरन में अगर आप पेस्ट लगाते हैं तो आपको नहीं पकड़ेगा। तो इसलिए कि जिसमें आपको सोल्डरिंग करना है उसी में पेस्ट लगाइए तो आपको तुरंत पकड़ लेगा। तो दोस्तों अब क्या करना है हमें, अब जंपर करना है, ठीक है। जंपर कैसे करेंगे, एक इस वायर में से फिर से एक इस वायर में हमें जंपर करना है, ठीक है, ताकि इसमें से एक हम वायर निकाल सके जिसमें से हमारा जो है यहाँ पे तीन वोल्ट और नाइन वोल्ट जो है हमारा बन सके, ठीक है। तो इसे हम कर लेते हैं, जंपर वायर से हम इसे जंपर कर लेते हैं। ये देखिए ये जो है हमने जंपर कर लिया है, ठीक है। अब दोस्तों जो ग्लू गन लेंगे और ग्लू गन लेने के बाद यहाँ इस तरह से इसे हम चिपका देते हैं यहाँ पे।
स्विच जो है इसी से इसी से हम यहाँ पे तीन वोल्ट और नाइन वोल्ट जो है इसे हम बनाएंगे, ठीक है। जो है इसे वायरिंग करेंगे। तो वायरिंग कैसे करना है ये भी हम आपको बताएंगे, ठीक है, अच्छी तरह से। तो दोस्तों क्या करना है कि इसमें से एक प्लस जो है हमारा जो बैटरी का जो प्लस है वो डायरेक्ट हम इसमें मिडिल में जो है हमारा जो बीच है, जो स्विच का बीच है उसमें लगा देंगे, और जो हमारा जो माइनस है वो डायरेक्ट इस वाले लेग में रहेगा। और यहाँ से जो हमारा जो एक निकलेगा, ठीक है, एक निकलेगा वो एक वायर इसमें चलाएगा, ठीक है। अब ये स्लाइडर पे जो है ये चार वोल्ट और नाइन वोल्ट में ये काम करेगा, ठीक है। उसके बाद इसे हम जाम कर देंगे ताकि जब भी हम इस स्विच को खींचेंगे, ठीक है, चालू करेंगे तो ये जो है स्विच टूटे ना, ठीक है, ये उखड़े ना ग्लूगन से, तो इसलिए इधर से इधर से हम इसे चिपका देंगे। तो पहले हम ये सब काम वायरिंग का काम कर लेते हैं, उसके बाद हम इसे फिर से चिपकाएंगे। दोस्तों दोस्तों छोटा छोटा वायर लेकर के आपको इस पर जो है मेड़ करके टाइट कर देना है और उसके बाद इसे सोल्डिंग कर लेना है, ठीक है। तो इसे हम सोल्डिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों ये जो है हमारा जो बनकर तैयार है, जो एसएमडी को चेक करने वाला जो है ये हमारा जो बनकर तैयार है, ठीक है। इसका सर्किट थोड़ा सा हम आपको बता देते हैं। दोस्तों देखिए हमारा जो ये बीच का जो है ये स्विच के जो स्लाइडर जो स्विच है इसका बीच का जो है हमारा जो प्लस है, ठीक है, बैटरी का जो प्लस है वो हमारा बीच में है। और उसके बाद एक जो हमने वायर यहाँ पे जोड़ा है, जो है डंटी में जो जोड़ा है, ठीक है, वो यहाँ से जोड़ा है, ठीक है। और दूसरा जो वायर जो जो हमने जोड़ा है इस साइड का, ये हम जो है ये माइनस का इधर जोड़ दिया है, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों दोनों को ये देखिए, ये टर्मिनल और ये टर्मिनल को एक बीच में हमने रजिस्टर डाला है। जो रजिस्टर का नंबर है वो है दो सौ दस, ठीक है, दो सौ दस ओम का रजिस्टर है, ठीक है, दो सौ दस ओम का। आप इससे ज़्यादा का भी लगा सकते हैं और इससे कम का भी लगा सकते हैं, ठीक है, ये काम करेगा, ठीक है। तो हमारा जो है इस साइड जो है हमारा माइनस हो गया और इस साइड जो है हमारा प्लस है, ठीक है, ठीक है। तो इसे हम चेक करते हैं। तो चेक करने के लिए दोस्तों देखिए हम आपको थोड़ा सा नज़दीक से आपको पहले हम इसका जो है आपको दे, लेयर दिखा देते हैं, जिससे ये पता चलेगा कि ये फोर वोल्ट है और ये हमारा जो है बारह वोल्ट है, ठीक है। तो हम आपको ये वीडियो दिखाते हैं। तो दोस्तों ये जो है हमारा नाइन नाइन वाट का जो एस एम डी है, तो इसमें आप एक एस एम डी में आप इसका जो है इसका जो है एक एस एम डी में आप तीन लेयर देख सकते हैं। जैसे कि हम आपको आपको नज़दीक से और दिखाते हैं, इस पे दिखाते हैं।
इसमें दो लेयर है, आप देख सकते हैं कि इसमें दो लेयर दिखाई दे रहा है, ठीक है। आपको दो लेयर देखने को मिल रहा है, देखिए इसमें दो लेयर आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। और इस वाले में और इस वाले में जो है तीन लेयर है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि तीन लेयर है। और सिंगल वाले में हम जैसे कि चार वोल्ट वाले में हम दिखा देते हैं आपको, चार वोल्ट वाला जो ये हमारा चार वोल्ट वाला है, तो इसमें आपको एक लेयर दिखाई दे रहा है, मतलब ये हमारा चार वोल्ट का है। और ये हमारा जो है नाइन वोल्ट पे ये काम करेगा और जो है हमारा नाइन वोल्ट पर भी काम करेगा और हमारा बारह वोल्ट पर भी काम करेगा, ठीक है। इसे पूरा फुल ब्राइटनेस के लिए इसे बारह वोल्ट पे जलाएंगे तो पूरा फुल ब्राइटनेस देगा और एक एस एम डी को, और नाइन वोल्ट पे यह थोड़ा सा रोशनी देगा। जैसे कि इसमें आपको लेयर दिख रहा है, ये देखिए लेयर दिख रहा है, ठीक है। और इसमें थ्री लेयर आपको दिख रहा है, ठीक है, इसमें थ्री लेयर, थ्री लेयर है। तो चलिए हम इसे आपको जला करके चेक कराते हैं। तो मैंने यही तीन का दिखाया है, जो ये फोर वोल्ट का है और इसमें इसमें जो है दो लेयर है, ठीक है, और इसमें है तीन लेयर है, ठीक है। तो हम एक एक करके जलाते हैं, ठीक है। तो पहले हम इसे चेक करेंगे, ठीक है। तो हम इसे चेक करने के लिए ये हमारा देखिए यहाँ पे भी हमने नाइन वोल्ट लिख दिया और फोर वोल्ट लिख दिया, तो फोर वोल्ट पे हम इसे लगाएंगे। और दोस्तों ये जो है हमारा जो है, जैसे कि आपको पता ही है कि हमारा प्लस माइनस कौन सा है, ये हमारा माइनस है और ये हमारा प्लस है, लेकिन इसमें आपको दोनों साइड लगाना है, ठीक है, चेक करने के लिए। ये देखिए तो हमारा ये जल रहा है, ठीक है। यहाँ पे चेक करने से एसएमडी जल रहा है, ग्लो हो रहा है। और जो जो ख़राब है इसमें आपको पता चल रहा है कि कौन कौन हमारा एसएमडी जो है वो ख़राब है, ठीक है। और सेम आप आपको इस पे चेक करना है तो आपको इसके इस साइड में देख लीजिए, यहाँ पे जो है स्लाइडर, तो आपको इस साइड में घुमा देना है, ठीक है, और उसको यहाँ पे चेक करना है। तो यहाँ पे आपको बल्ब देख रहे हैं जलते हुए, तो इसलिए ये जल रहा है, ये दोनों जो है ये सेम है इसलिए इस तरह से जल रहा है। और दोस्तों इसे भी हम चेक कर लेते हैं, ये देखिए एक कितना ब्राइटनेस कर रहा है, ठीक है, एक ही एक ही जलेगा ये, ये सब सीरीज में होता है इसलिए एक एक करके जलेगा, इसमें दो दो करके जलेगा, ठीक है। ठीक है, तो कितना आसान है इस तरह से बनाना। अगर इस तरह से समझ में आता है तो इस तरह से भी बना सकते हैं। और इसे ऑफ करने के लिए हमें क्या करना है, इसे मिडिल करना होगा, बीच में करना होगा, तो ये हमारा जो है ऑफ हो चुका है, ठीक है। तो आप ये एक बैटरी से मतलब दोनों एसएमडी को आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। और दो लेयर वाला है आप नाइन वोल्ट पर चेक कीजिए और एक लेयर वाला है उसे फोर वोल्ट पे, नहीं तो आपका एसएमडी ख़राब हो जाएगा, ठीक है। ये बात को हमेशा ध्यान में रखिए, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेगा अगले वीडियो में अगली रिसर्च लेकर के। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही।